नमस्कार। राजस्थान सरकार के प्रत्येक सरकारी कर्मचारी को अप्रैल माह के वेतन में जीपीए यानी कि समूह दुर्घटना व्यक्तिगत बीमा की कटौती वेतन में से कटवानी होती है, जिसके लिए आपको SSO ID के माध्यम से प्रोसेस करके और इसमें एक विकल्प चुनना होता है और उसी विकल्प के अनुसार आपको बीमा धन देय होता है। यानी कि अगर किसी कर्मचारी की सेवा काल में एक्सीडेंटल डेथ हो जाए तो ऐसी स्थिति में उनके परिवार को इस प्रकार का क्लेम प्रदान किया जाता है उस दुर्घटना के एवज में। तो ऐसी स्थिति में आपको SSO ID के माध्यम से आप GPA Proposal कैसे फाइल करोगे और आपको किस प्रकार से अप्रैल महीने के वेतन में इसकी कटौती करवानी है, इसकी संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको SSO ID को लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है एस I P F यानी कि state insurance provident fund new, ठीक है, इस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करते हैं तो उसके बाद में अगला जो ऑप्शन है आपको इस प्रकार से आएगा। एक ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जाएगा और इस पर आपको एंटर करना है। उसके बाद में सबमिट ओटीपी पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे तो ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा और वेरीफाई होने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आता है जीपीए। जीपीए पे आप सिंपली क्लिक करोगे। यहाँ क्लिक करने के बाद में आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, एक GPA Proposal, दूसरा डिपॉजिट। डिपॉजिट जो पहले आप कर चुके हैं यानी कि पिछले वित्त वर्षों में, और प्रपोजल आप नया देना चाहते हैं जिस पे आप प्रपोजल पे क्लिक करोगे। यहाँ पे आपने जैसे क्लिक किया आपकी सारी डिटेल्स ऊपर आ जाएगी और यहाँ पे पॉलिसी पीरियड है वो 2023-24 का आएगा क्योंकि अप्रैल 2023 में आप ये प्रपोजल दे रहे हैं। अब इसके बाद में आपके सामने जीपीए प्रीमियम, आपको कितना प्रीमियम आपके वेतन से कटवाना चाहते हैं। अगर आप तीन सौ पचास रुपये का विकल्प चुनते हैं तो आपके जो एश्योर्ड है, बीमा धन है, वो हो जाता है पाँच लाख रुपए, ठीक है। उसके बाद में अगर आप सात सौ रुपये का प्रपोजल या प्रीमियम चुनते हैं तो इसमें से आपको तीन सौ पचास रुपये आप दोगे और तीन सौ पचास रुपये सरकार देगी, यानी कि सात सौ का प्रीमियम आपको तीन सौ पचास रुपये देने हैं और इसमें आपको दस लाख रुपए तक का बीमा धन, बीमा दिया जाता है और तीन सौ पचास में आपको कुछ भी नहीं देना है और इसमें आपको पाँच लाख रुपए तक का बीमा धन दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आप अगर चौदह सौ रुपये का विकल्प चुनते हैं जिसमें से आपको तीन सौ पचास रुपये तो सरकार द्वारा कंट्रीब्यूट होंगे और एक हज़ार पचास रुपये आपको एम्प्लॉय के रूप में देने पड़ेंगे। और इसमें जो बीमा है वो बीस लाख रुपए का है इंश्योरेंस। उसके बाद में अंतिम है जो इक्कीस सौ रुपये, दो हज़ार एक सौ रुपये का है, जिसमें से आपको एक हज़ार सात सौ पचास, सत्रह सौ पचास रुपये का देना है।
सैलरी में से कटौती होगी और तीन सौ पचास रुपये इसमें भी सरकार देगी। लेकिन इसमें अधिकतम बीमा राशि है, वो बीमा धन है, वो है तीस लाख रुपए का। मतलब तीस लाख रुपए अगर किसी सरकारी कर्मचारी की एक्सीडेंटल डेथ हो जाए तो ऐसी स्थिति में सरकार की ओर से उसके परिवार को देय होती है। अब मान लीजिए हम सात सौ रुपये का चुनते हैं, जो हमारा पहले भी है, और चौदह सौ भी चुन ले तो उसमें कौन सा हमारे लिए बेहतर है, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार इसमें से कोई सा भी चयन कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे सात सौ का कर लें, सात सौ कर रहे थे, ऐसी स्थिति में आ, हमें तीन सौ पचास रुपये पे करने पड़ेंगे और चौदह सौ करते हैं तो हमें एक हज़ार पचास रुपये पे करने पड़ेंगे। नॉमिनी में अगर आप देखोगे तो नॉमिनी में यहाँ पे आपको शेयर भी देना होगा कि कितना प्रतिशत आप नॉमिनी को देना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको हंड्रेड लिख देना है। इसके अलावा आप अपनी सुविधा के अनुसार भी इसमें दे सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसको सेव कर लेते हैं और सेव करने के पश्चात आपका जो ऑप्शन है इस प्रकार से दिखाई देगा और नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है सबमिट विथ आधार, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास एक ओटीपी आएगा आधार बेस्ड और इस पर आपको सिंपली यहाँ पे इंटर कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे एंटर करते हैं और यहाँ पे हम सबमिट ओटीपी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमने जैसे ही सबमिट ओटीपी पे क्लिक किया, यहाँ पे आ रहा error in processing your request, please try again. तो इसलिए इसलिए आ रहा होगा क्योंकि पिछली बार भी हमने सात सौ रुपये कटवाए थे, तो इस बार भी सेम ही रख रहे हैं, तो इसी स्थिति में आवश्यकता नहीं होगी। तो हम एक बार चौदह सौ रुपये का करके देखते हैं। आपसे ये भी पूछा जाता है कि are you currently suffering from disability of any organ, किसी अन्य किसी अंग में आपकी कोई डिसेबिलिटी है तो हैंड में, फुट में, ईयर में या आइज़ में कोई है तो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, अन्यथा आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद में हम सबमिट विद आधार ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो इस प्रकार से आप है वो अपना GPA proposal SSO ID के माध्यम से ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं, जिससे कि आप जब सैलरी अप्रैल महीने की बनेगी तो उसमें जो कटौती होगी वो इसी के अनुसार करवाई जा सके। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।